Good morning students, it's Akash sir. So now we are going to start the chapter number 7 of geography and it is about the human environment, settlement, transport and communication. In this video we will only study about the settlement and the rural settlement. Okay, so let's start. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो सेटलमेंट आप नॉर्मली बताइए होता क्या है? सेटलमेंट मतलब होता है आपका निवास स्थान, ठीक है, आपका हैबिटेट जहाँ आप रहते हैं, ठीक है, नॉर्मली ये होता है सेटलमेंट का मतलब। तो settlements are the places where people build their homes, जहाँ पे अपने क्या होम्स मतलब वे अपने घर बनाते हैं, यही तो सेटलमेंट होता है, और क्या होता है। ओके, नॉर्मली हम जो है सेटलमेंट्स जो है डिफरेंट डिफरेंट टाइप से कर सकते हैं, जैसे रूरल सेटलमेंट होता है मतलब ग्रामीण, अर्बन मतलब शहरी, इस तरह से हम जो है सेटलमेंट जो है कर सकते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। Settlements can be two types, दो तरह से हम सेटलमेंट कर सकते हैं। एक तो होता है आपका टेम्पररी, ठीक है, टेम्पररी मतलब जो आपका स्थायी ना हो, अस्थायी, ठीक है। जैसे आपने यहाँ घर बनाया, अब नेक्स्ट आप दो चार महीने के बाद या फिर एक साल के बाद आप कोई दूसरा स्थान आपने तय कर लिया, ठीक है। तो these are the settlements are called the temporary settlements. Settlements which are occupied for a short time are called the temporary settlements. जो शॉर्ट टाइम है ना, कह रहा है यहाँ शॉर्ट टाइम, शॉर्ट पीरियड के लिए जो है ऑक्यूपाइड हो, उनको हम जो है टेम्पररी सेटलमेंट कहते हैं। ओके स्टूडेंट्स, जो बहुत कम समय के लिए होता है बच्चा। Example, the people living in deep forest, जैसे जंगलों में जो रहते हैं, hot and cold desert and in the mountains, जो लोग जो रहते हैं, जो जो फॉरेस्ट में रहते हैं, डीप फॉरेस्ट मानी घने जंगलों में रहते हैं, उनका कोई परमानेंट सेटलमेंट थोड़ी ना होता है। वो आज जैसे यहाँ उन्होंने घर बनाया, नेक्स्ट अगले कुछ दिनों के बाद या कुछ महीनों के बाद वो जो है दूसरी जगह चले गए। So they build their settlement from one place to the another place. So this these are the called the temporary settlement. Okay students, so now uh, as you read in the uh, tribal decrees and the period of golden age, मैंने पढ़ाया था कि जो बच, जो आपके ट्राइबल पीपल्स थे वो फॉरेस्ट में घर बनाते थे और वो जो है शिफ्टिंग कल्टीवेशन करते थे, जिसमें वो जो है खेती जो है जगह बदल बदल के किया करते थे। It is just like that type. तो आपको समझ में आया ना, हॉट डेजर्ट्स एंड माउंटेन्स, इसमें भी जो है टेम्परेरी सेटलमेंट होते हैं, परमानेंट सेटलमेंट नहीं होते बेटा, ठीक है, क्योंकि इतना टाइम नहीं रहता और ऐसी जो है कंडीशंस भी नहीं होती हैं, है ना, क्योंकि नेचुरल डिजास्टर आते रहते हैं, दैट्स वाई. अब आते हैं परमानेंट सेटलमेंट पे। तो settlement which are made to live for a long time, मतलब एक लंबे समय के लिए जो बनाए जाएँ, एक लंबे समय के लिए जो बनाए जाएँ, for a long time are called the permanent settlement. Example, people build their homes to live, जैसे हम लोग अपने घर बनाते हैं रहने के लिए। अब ऐसा थोड़ी ना है आप लोग बच्चे हो class 7 के, आज जैसे आप घर में रह रहे हो, दो महीने के बाद आपने मम्मी से बोला अरे मम्मी चलो भाई दूसरे घर में जाते हैं, फिर अगले एक महीने के बाद अरे ये घर पसंद नहीं आ रहा, फिर दूसरा घर, तो ऐसा नहीं होता है ना। तो जो परमानेंट सेटलमेंट जो परमानेंट होता है, जहाँ पे लोग परमानेंटली रहते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स।
नेक्स्ट है आपका रूरल सेटलमेंट, और देख लेते हैं इसमें, बस इतना ही हमें पढ़ना है, इसमें छोटी छोटी क्लासेस हैं। रूरल सेटलमेंट मतलब ग्रामीण जो आवास होता है, ठीक है, ग्रामीण आवास जो होता है माय डियर स्टूडेंट्स, जहाँ गांव में लोग रह रहते हैं। तो the villages are rural settlement where people are engage in activities like agriculture, जहाँ लोग द विलेजेस जो गांव का जो आवास होता है वो ग्रामीण आवास कहलाता है, जहाँ लोग एक्टिविटी करते हैं, क्रियाएं करते हैं, खेती करते हैं, फिशिंग करते हैं, मछली पालन करते हैं, फॉरेस्ट्री करते हैं, है ना, और क्या क्राफ्ट मतलब हैंड, मतलब हैंड क्राफ्ट से कुछ काम, मतलब कोई चीज़ें बनाते हैं, है ना, ये छोटे छोटे काम करते हैं। And trading, small trading, okay, not the vast trading, small trading जो करते हैं स्टूडेंट्स। आगे है rural settlement can be compact, एकदम कॉम्पैक्ट होता है, एक छोटे सी जगह में होता है, और स्कैटर्ड मतलब बिखरा हुआ होता है। A compact settlement is a closely built area of dwellings wherever flat land is available. एक कॉम्पैक्ट सेटलमेंट एक ऐसे एरिया में होता है जहाँ पे लैंड कैसी हो बच्चों, फ्लैट हो, है ना, इस तरह से हो, फ्लैट हो, इस तरह से फ्लैट हो, फ्लैट होनी चाहिए लैंड जो है आपका, ठीक है बच्चा। स्कैटर्ड मतलब ये दो पॉइंट हैं, एक तो कॉम्पैक्ट, एक स्कैटर। स्कैटर मतलब बिखरा हुआ। अब सोचो बिखरा हुआ कहाँ पे होगा, बिखरा हुआ कहाँ पे होगा बताओ। तो जहाँ पे आप बोलोगे सर जहाँ पे, अ, माउंटेन्स हो, हिल्स हो, है ना, जहाँ पे, अ, पर्वत हो इस तरह से, इस तरह से, या डेजर्ट्स हो, या रेगिस्तान हो, डेजर्ट्स हो, या तो माउंटेन्स हो, या बेटा डेजर्ट्स हो, है ना। माउंटेन में ऐसा थोड़ी ना आप कॉम्पैक्ट सेटलमेंट थोड़ी ना बना लोगे ऐसे करके, तो एक घर यहाँ पे, एक घर यहाँ पे, इस तरह से, है ना, ये होगा आपका स्कैटर्ड, स्कैटर सेटलमेंट, है ना। This type of settlement is mostly found in the hilly tract, जहाँ पे जो हिली ट्रैक्ट होते हैं, थिक फॉरेस्ट, घने जंगलों में ये सेटलमेंट पाया जाता है। And region of extreme climate, ये इंपॉर्टेंट भाई, एक्सट्रीम क्लाइमेट क्या होता है बच्चा? And the region of extreme climate बताओ। एक्सट्रीम क्लाइमेट मतलब होता है, मतलब जहाँ पे बहुत ज़्यादा नेचुरल डिजास्टर आती है ना, एक्सट्रीम क्लाइमेट, जहाँ पे या तो बहुत ज़्यादा गर्मी हो या बहुत ज़्यादा ठंडी हो या बारिश हो, एकदम रेनफॉल भी तेज हो, उसको एक्सट्रीम क्लाइमेट कहते हैं, ठीक है। इस तरह के सेटलमेंट वहाँ पे होता है। आगे है in rural area people build the houses to suit to suit their environment. In regions of heavy rainfall houses have slanting roofs. तो जो गांव में जो है रूरल एरियाज में लोग घर बनाते हैं कि उस environment से वो जो है परिचित हो सकें, और जहाँ पे ज़्यादा बारिश होती है वहाँ पे इस तरह से बनाते हैं घर जिससे कि बारिश गिरे और रूफ जो है इस तरह से होती हैं जिसके जिसके थ्रू बारिश जो है उतर जाए। फ्लैट रूफ नहीं होती इस तरह से, ठीक है, फ्लैट रूफ नहीं होती। ओके स्टूडेंट्स, तो ये वाला टॉपिक करवा देते हैं। In regions where water accumulates in the rainy season houses constructed on raised platform और और स्लिट्स, इस तरह से जो है घर बनाए जाते हैं। जहाँ पे जो है बारिश ज़्यादा होती है वहाँ पे घर जो है, आपने पता है ना, नॉर्मल आप समझो हिंदी भाषा में, जैसे पत्थरा नहीं पड़ी रहती इस तरह से, इस तरह से पत्थरा डाल देते हैं ना, तो पानी जैसे ही बारिश की बूंदें गिरती हैं पानी नीचे चला जाता है इस तरह से, ठीक है। फ्लैट बनाएंगे तो प्रॉब्लम है ना। In the in the area of hot climate climate thick mud walled house, ये इंपॉर्टेंट है। देखो भाई जहाँ गर्मी ज़्यादा पड़ती है वहाँ पे ना थिक, यहाँ कह रहा है thick thick mud walled houses, thick mud मतलब मोटी और मिट्टी की जो है दीवारें बनाई जाती हैं या घर बनाए जाते हैं, ठीक है, या इस तरह से जो है बनाई जाती हैं। आगे है in regions where water accumulates in rainy season houses are constructed, ये तो हो गया हमारा, ठीक है बेटा। तो इस तरह से हमने ये पढ़ाया, आपको अच्छा लगा होगा। Thank you very much, इसको ध्यान से करना।